भारतीय उच्च अध्ययन शिक्षण संस्थान शिमला में कर्मचारियों को अधिकारियों की आपसी लड़ाई का खामियाजा भुगतना पड़ रहा है। अधिकारियों की लड़ाई के कारण कर्मचारियों की सैलरी तक रुक गई है और कर्मचारी प्रशासन के खिलाफ उतर आए हैं। कर्मचारियों को त्योहारी सीजन में सचिव के निजी स्वार्थों के कारण प्रताड़ना झेलनी पड़ रही है। निदेशक के आदेशों को सचिव नहीं मान रहे हैं और निदेशक भी असमर्थता जता रहे हैं। एडवांस स्टडी के कर्मचारियों ने बताया कि पिछले कुछ महीनों में अधिकारियों की आपसी लड़ाई के कारण कर्मचारियों को सैलरी समय पर नहीं मिल रही है, जिसके कारण कर्मचारियों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। निदेशक और सचिव की आपसी लड़ाई कर्मचारियों पर भारी पड़ रही है। सचिव तानाशाही रवैया अपना रहे हैं और निदेशक के आदेशों को भी सचिव ठेंगा दिखा रहे हैं। एडवांस स्टडी के कर्मचारियों के समर्थन में केंद्रीय कर्मचारी समन्वय कमेटी भी आ गई है और मामलों को लेकर चिंता जताई गई है। मामलों को लेकर एडवांस स्टडी शिमला के निदेशक मकरंद आर परांजपे का कहना है कि कर्मचारियों की सैलरी जारी करने के उनतीस अक्टूबर को ही सचिव को लिखित में आदेश दे दिए गए थे, लेकिन सचिव अपने निजी स्वार्थों की पूर्ति न होने से कर्मचारियों की सैलरी को भी रोक रहे हैं और फाइल को इधर उधर ही घुमाए जा रहे हैं। सचिव अठारह हजार रुपए मिलिट्री सर्विस पे ले रहे हैं, लेकिन सिविल सेवाओं में आने के बाद ये सुविधा नहीं मिल सकती है, जिसको लेकर मामला सेना से उठाया गया और इसे रोकने के लिए कहा गया है। इसी बात को लेकर सचिव काफी तैश में हैं और अपने स्वार्थ पूरे न होने पर कर्मचारियों को भी प्रताड़ित करने का काम कर रहे हैं और निदेशक के आदेशों को भी नहीं मान रहे हैं।
जुलाई माह से कर्मचारियों के वेतन के बारे में गतिरोध चला आ रहा है और ये डायरेक्टर साहब की हठ धर्मिता के कारण यहाँ पर लगातार ये गतिरोध बना हुआ है और इसके कारण जो है कर्मचारी कर्मचारियों को ये इस पे इफेक्ट हो रहा है और इसी के विरोध में जो है सब कर्मचारी जो है दो नवंबर से धरना प्रदर्शन पे है। नहीं फंड तो है वो आ रहा है लेकिन ये कंट्राडिक्शन आपस की लड़ाई।
अधिकारियों की आपस की लड़ाई है जी। पिछले दिनों पता चला कोऑर्डिनेशन कमेटी को कि यहाँ पर इस तरह से कर्मचारियों के साथ कुछ ज्यादती हो रही है और पूरा महीना नौकरी करने के बाद हमारे कर्मचारियों को सैलरी नहीं दी गई। आज चार तारीख हो गई है और ये पिछले तकरीबन तीन चार महीने से ये कार्रवाई चल रही है अधिकारियों की, जिसमें हमारे कर्मचारियों का कोई दोष नहीं है। अभी सचिव महोदय से थोड़ी सी बातचीत हुई, बातचीत में यही सामने आया कि डायरेक्टर, सचिव और चेयरमैन के बीच में कुछ कॉन्ट्रडिक्शंस हैं, उनके विचार आपस में नहीं मिलते हैं, क्योंकि इनके पीओ दिल्ली बैठते हैं, वेतन संवितरण अधिकारी, तो वहीं से इनकी सैलरी क्योंकि रिलीज होती है। तीन लोग हैं, उनमें से दो सिग्नेटरी हैं। वो दो जो सिग्नेटरी हैं, जो जिनके हस्ताक्षर से ये सैलरी रिलीज होनी है, वो आपस में उनकी कॉन्ट्रडिक्शन है, उनके विचार नहीं मिल रहे। उनको कोई मिलिट्री भत्ता मिलना है सचिव को, वो नहीं मिल पा रहा।
डायरेक्टर उनको देना नहीं चाह रहे। मेरे कर्मचारी भाइयों का उसमें कोई लेना देना ही नहीं है, ये पता चला। तो आपस की लड़ाई में, क्योंकि दो सेक्रेटरी हैं, चेयरमैन अपने सचिव और निदेशक, वो साइन नहीं कर रहे। तो जब वो साइन नहीं करेंगे तो डीडीओ सैलरी रिलीज नहीं करेगा।
एक्चुअली मैंने सैलरी की फ़ाइल ट्वेंटी नाइन्थ यानी थर्सडे को ही साइन कर दी है। मेरी तरफ से कोई चीज़ पेंडिंग नहीं है। सैलरी रिलीज के ऑर्डर्स मैं दे चुका हूँ। बावजूद उसके हमारे जो सेक्रेटरी साहब है, जिनके पास साइनिंग अथॉरिटी है, वो अपने ही इंटरेस्ट की वजह से सैलरी अभी तक उन्होंने रिलीज की नहीं है और अभी तक मेरे ऑर्डर्स का पालन किया नहीं गया है। उनका एक बेनिफिट वो ले रहे हैं अठारह हजार का लगभग प्रति महीना, उसको कहते हैं मिलिट्री सर्विस पे। हमारे पूरे एडमिनिस्ट्रेशन की, एओ की भी राय ये है, यहाँ तक कि हमने मिलिट्री को भी पूछा है इसके बारे में, और सब जगह से हमें यही राय आ रही है कि एक बार सिविल स्केल में आप आ गए तो आपको मिलिट्री वाला वो बेनिफिट नहीं मिलता है ना, जो आपके पेरेंट डिपार्टमेंट में आप रहेंगे, क्योंकि डेप्यूटेशन पे आपको ऑप्शन एक्सरसाइज करना पड़ता है, ऑप्शन अनुसार आपकी फिक्सेशन होती है। उन्होंने पे बैंड 14 में अपने आप को यहाँ रखा है, पे बैंड 14 में एमएसपी ना तो आर्मी में मिल सकती है या यहाँ मिल सकती है। तो ये गलत पेमेंट उनको जा रही थी, तो उसको बचाने के चक्कर में उन्होंने पूरे कर्मचारी और पूरे एम्प्लॉइज को आ, मैं तो कह सकता हूँ उनकी सैलरी रोक करके आ, उनको इतनी तकलीफ दी है, उतना कष्ट दिया है जो मैं समझ नहीं पा रहा हूँ। पिछले पाँच महीने से मैं ऑर्डर दे रहा हूँ कि ये साइड में रखो, उसके बावजूद ले रहे हैं। तो मैंने कहा कि ऑलरेडी आप ले चुके हैं, एक महीना देर ले, देर से ले लीजिए अगर आपका जायज़ है, तो दूसरों का तो रिलीज कीजिए।